Welcome students, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पे। बात कर रहे हैं यहाँ पे tenth C B S E board की या फिर twelfth C B S E board की। दोस्तों, छात्रों के साथ यहाँ पे बहुत ज़्यादा अजीब तरीके से व्यवहार किया गया है cbse के द्वारा। बहुत सारे छात्रों को समझ में नहीं आ रहा है कि उनके जो नंबर हैं वो किस तरीके से दिए गए हैं। बहुत सारे छात्र जिनका कि नंबर नब्बे नब्बे परसेंट आता था वो सीधा चालीस, पैंतालीस, पचास चला गया और जिन छात्रों का नंबर पचास के पार कभी नहीं जाता था उनका नब्बे, पचानवे, निन्यानवे परसेंट तक नंबर चला गया है। दोस्तों, इसी को लेके आप लोग को एक बात बता दें कि बहुत ज़्यादा चांसेस है कि रिज़ल्ट दोबारा जारी किया जाएगा। बहुत सारे छात्र यहाँ पे जो कि इन सब चीज़ों को देख रहे हैं और बहुत सारे छात्र यहाँ पे प्रदर्शन कर रहे हैं देश के अलग अलग जगहों पर कि ये जो चीज़ें हुई हैं ये गलत हुई हैं और जो हमारा जो रिज़ल्ट है इसको दोबारा से जारी करना करना चाहिए। दोस्तों, हमने भी एक चीज़ स्टार्ट की हुई है, आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा लिखें कि अगर आप भी चाहते हैं कि अगर आप अपने नंबर से संतुष्ट हैं तो तो आप शायद नहीं लिखेंगे, मगर आप अपने नंबर से संतुष्ट नहीं हैं और अगर आप चाहते हैं कि दोबारा से रिज़ल्ट जारी किया जाए तो आपको भी इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखना पड़ेगा कि हमें रिज़ल्ट दोबारा चाहिए, रिज़ल्ट दोबारा जारी होना चाहिए। दोस्तों, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। अगर आप किसी भी ऐसे किसी भी आप ग्रुप से जुड़े हुए हैं जो कि एक स्टडी ग्रुप है जहां पे tenth से लेकर twelfth C B S E board के छात्र हैं, वहां पे उस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो वो छात्रों तक पहुंचे और छात्रों के छात्र ऐसा दबाव बना पाएँ cbse के उन ऑफिसर्स के ऊपर, उन पदाधिकारियों के ऊपर जो कि ये सारी चीज़ें कंट्रोल करते हैं, ताकि उन्हें पता चले। अगर आप न्यूज़ खोल के देखें तो छात्र रोड पर बैठ के प्रदर्शन कर रहे हैं कि ये जो चीज़ें हुई हैं हमारे साथ ये गलत हुई हैं और हमें इसका जो है इंसाफ चाहिए, हमें जो नंबर हमें मिलने चाहिए थे, चाहे आपको एग्ज़ाम कराना पड़े दोबारा तो, तो आप एग्ज़ाम कराइए, लेकिन हमें जो मेरा हमारा जो वाजिब नंबर है, हमारा जो नंबर हमें मिलना चाहिए, हमारा हक, वो हमें मिलना ही चाहिए। तो दोस्तों, एक चीज़ तो आप कंफर्म समझिए कि बहुत ज़्यादा नब्बे परसेंट चांसेस है कि आपका जो रिज़ल्ट है वो दोबारा जारी हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे छात्रों का यहाँ पे नंबर जो है वो बिल्कुल संतुष्ट नहीं है उनसे। क्योंकि अगर कोई छात्र पिछले इलेवेंथ ट्वेल्थ अगर ट्वेल्थ में नंबर आया है उसका फिफ्टी परसेंट और tenth और इलेवेंथ में वो टॉप कर रहा था और इधर आ गया fifty percent forty five percent, तो वो कभी शांत नहीं बैठेगा। और ऐसा हुआ है बहुत सारे छात्रों के साथ। ऐसा बहुत सारे छात्रों बहुत सारे स्कूलों में देखा गया है कि एक साथ बहुत सारे छात्रों के नब्बे परसेंट से ऊपर मार्क्स आ गए हैं। बहुत सारे छात्रों को के भ्रष्टाचार के लिए भ्रष्टाचार के कारण पैसा लिया गया है कि आप पच्चीस हज़ार रुपया दीजिए आपका नाइन्टी परसेंट से ऊपर गारंटी, लेकिन नहीं आया, लेकिन उनका पैसा भी गया और उनका नंबर भी नहीं आया। तो दोस्तों ऐसा बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, तो बहुत ज़्यादा आप चांसेस समझ सकते हैं कि ये जो रिजल्ट्स है ये दोबारा जारी होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो दोस्तों आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना है। और एक बात, और अगर आपके पास कोई सवाल है जो कि आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना सवाल ज़रूर लिखें और हमारे इस मुहिम को और आगे तक ज़रूर बढ़ाएं। दोस्तों आपकी बहुत बड़ी कृपा होगी और बहुत सारे छात्रों की इसमें हेल्प होने वाली है अगर उनका रिजल्ट दोबारा जारी हो गया तो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, जैसी कोई भी अपडेट आता है cbse बोर्ड के द्वारा उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।